नमश्कार दोस्तों, कर्म हमेशा समल करने चाहेंगे क्योंकि ना किसी की बद्दुव खाले जाती है और ना ही कभी किसी की दूए नमश्कार दोस्तों, ओम नमस्यवाए हरहर महादेव स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूटू ब चैनल में दोस्तो आज हम बात करेंगे आपके राशी फल के बारे में दोस्तो आज आपका 24 अक्टोबर दिन सोम बार कैसा रहने वाला है आपको आने वाले समय में किन-किन चीजों से साबधान रहने की आवशकता है और दोस्तो आपको बता दे आने वाले समय में वो कौन-कौन सी और दोस्तो आपको बता दे आपका प्रेम संबंद कैसा रहेगा इसके साथ ही साथ आपका स्वास कैसा रहेगा तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशी फल बताने वाले हैं अगर दोस्तो आप भी अपनी राशी जानना चाते हैं और कुछ अच्छे फ अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकिशन बैल को आल पर स्लेट करिएगा सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में दोस्तो आज का पंचांग है 24 अक्टूबर 2022 दिन सोंबार आज की तीती है चतुरदशी आज का नक्षत्र है हस्त नक्षत्र पक्ष चल रहा है क्रिश्न पक्ष दोस्तो आज सूरिदेब उदे होंगे सुबा छे बच कर 27 मिनिट पर सूरिदेब अस्थ होंगे शाम पाच बच कर 40 मिनिट पर दोस्तों आज आपका शुब समय है सुभा यज बच कर बैलिस मिनिट से सुभा दस बच कर 27 मिनिट तक रहेगा अगर दोस्तों आपको कोई भी शुब काम करना है तो इसी समय कर लीजीए आपके लिए शुब रहेगा और इसके साथी साथ आज का अशुप समय है, दोपेर बारा बच कर 27 मिनट से, दोपेर एक बच कर बारा मिनट तक दोस्तो आज आपका लखी नंबर रहेगा, नो, और लखी कलर है, लाल अब बात कर लेते हैं दोस्तो, आपके राशी फल के बारे में दोस्तों कैसा रहेगा आपका दिन आए जानते हैं समय बर्बाद करने से बेतर है कि आप शांत रहेगा दोस्तों याद रखिए कि समझदार कामों के जरिये ही हम जीवन को अर्थ देते हैं उन्हें महसूस करने देए कि आप उनका खयाल रखते हैं प्रेम जीवन में दोस्तो आशा की नई किरन उत्पन होगी किसी के साथ में नई परियोजना या फिर भागीदारी वाले विवसाय को शुरू करने से बचना चाहिए आज दोस्तों आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन अपनी मन को शांत बनाये रखने के लिए आप एकांत में समय विताना पसंद करेंगे दोस्तों आपको खुशी से बरिशादी सुज़र जिंदगी की एहमियत का एहसास होने वाला है स्वास्ते चिंताओं के कारण आप परिशान रह सकते हैं अपनी चिंताओं को स्वैम ही ना रखें बलकि उनके साथ शेयर करें जो आपकी साहेता कर सकते हैं सोच समझ कर निवेश करने की आवशकता है अभी खुद की देख भाल का अब्यास कर लीजिए और दोस्तों अपने उत्तरों के लिए अध्यात में ग्रास्तों का सहरा लीजिए स्वाट से समझ समस्याइं आपको परिशानी में डाल सकती है कि दोस्तों अपने परिवार और परिजनों के साथ में बिताया हुआ समय उर्जा का काम कर सकता है अधिक काम करने से बचना है, यूजना बनाने के बाद में उस पर पूरी तरह से अमल करना सफलता में महदपूर्ण भूमी का निभाता है व्यक्ति अपने कारेों से मान होता है, अपने जन्म से नहीं कुछ नहीं गती विदियों में वेस्तिता रह सकती है इसके साथ ही दोस्तों आप सभी को बता दे, कोई महदपूर्ण निड़ने लेने से पहले परवारिक सदस्यों की सलहा अवशे लेना चाहिए यूवाओं को करेयर संबंदी सूच ना मिल सकती है, खास तोर से महिलाओं के लिए समय उत्तम चल रहा है इसके उप्राण दोस्तों आपको बता दे, यदि आप कोई नया कारे करयानित करने के लिए सोच रहे हैं तो ये समय आपके लिए काफी बहतर स्थितियां उत्पन करने वाला है दोस्तों अपनी दिन चर्या को ववस्त बना कर रखने के लिए आप अपना आत्म अवलोकन अवशे कर लीजिए इसरे दोस्तों इससे आपके अंदर मान सिक्षान्ती और उर्जा का संसार होगा आर्दिक दिर्ष्टी से इस समय बहुती उत्तम रहने वाला है दोस्तों दरण निश्चे होकर काम करने से आपकी योजनाए अवशे ही सफल होंगी साथी दोस्तों इस समय दूसरों की बातों में ध्यान देने की अपेक्षा आपको अपनी कारेशमता पर आत्मुबल विश्वास रखना है और आगे बढ़ना है दोस्तों किसी भी प्रकार की यात्रा करने के लिए जो समय है आपके लिए उत्तम नहीं होगा दोस्तों इस समय नजदी की विक्तियों से समस्य हो सकती है साथी दोस्तों इससे बचने की कोशिश करें इसके साथ दोस्तों इस समय परिवार के किसी युवा विक्ती की खास प्रगती हो सकती है दोस्तों आपकी करेर के लिए जो समय होगा इस समय कोई रुकी हुई पेमेंट मिलने से धन सम्मधी दिक्कते दूर होंगी कारे शेत्री में भी डुके हुए कामों में गती आईगी और दोस्तों वेवसाइक पार्टियों के साथ में सम्मंदों को और अधिक मजबूत करने का प्रयास करिए क्योंकि ये सम्मंद आपके भवशे में लाबदायक साबित होंगे और दोस्तों इस समय आपके करेर के लिए जो समय होगा दोस्तों इस समय वेवसाइक इस्थल पर आपका दबदबा बना रहेगा जो कि दोस्तों आपके लिए काफी बहतर रहने वाला है दोस्तों आपको बता दें संकर्ष एवं विचारों की असमानता आप और आपके साथी के बीच में कहीं न कहीं सुरक्षित होने की संभावना है लेकिन दोस्तों आपको अपने विचारों से पीछे नहीं हटना है और उसी के साथ में रहना है लेकिन दोस्तों आप चिंता ना करिए क्योंकि ये इस्तिती एक इस्थाई मनमुटाव को जन्म नहीं देगी और दोस्तों हाला कि आपके साथी के साथ में आपका थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है लेकिन दोस्तों जब ये बात आपको पता चलेगा कि जो आपने किया वे आप अपनी सही सोच का किया था तो दोस्तों आपको अपने साथी से और अधिक सम्मान मिलेगा प्यवसाइक गति विदियों में दोस्तों घर के बड़े और अनुभवी लोगों की सला जरूर लीजिए निचे ही आपको उचित मारदर्शन की प्राप्ति होगी कामकाज की सिलसेरे में यात्रा हो सकती है नौकरी पेशल लोगों के कामकाज में दोस्तों सकारात्मंग बदलाव आ सकता है बात कर लेते हैं आपके सिहत के बारे में नकारात्मंग विचार को अपने जीवन में इस्थान बिल्कुल भी ना दे कुछ समय प्रकरती के सारनित्दे में भी आपको जरूर विदित करने की आवशकता है पिछले कुछ समय से आप अपने पचन में वड़ात्री महसूस कर रही है आप इसके बारे में दोस्तों काफी जागरुग भी है लेकिन आपको इसके लिए कुछ कर नहीं पा रहे है हो सकता है दोस्तों कि आज आपको इसके बारे में कहीं से कोई डाइट रूटीन मिल सकती है आप हलका पूल का वयाम भी कर सकते हैं वेस्तिस सड़कों पर आपको नहीं गुमना है अपने कारे और दिन चर्या में काफी धियान देने की आवशकता है इसके साथी दोस्तों सरदर्द की वज़े से समझ से अत्मन हो सकती है इसलिए आपको इस समय अपने सापनानी बरतने की आवशकता है साथी इस समय कभी-कभी मौसम में बदलाव की कारण आपके उपर आलस भी हावी हो सकता है दोस्तो इस समय आपको बार-बार आख किया जाता है कि गले से समधित किसी भी इंफेक्शन हो सकती है इसलिए दोस्तो इन्हें कंबीरता से लेने की आवशकता है तुरत इलाज लीजिए और इस समय आपको काफी महतुपून चीजों को रखना है दोस्तो इसके साथ ही आपको बता दे दिवाली का समय चल रहा है आपको थोड़ा सा सावधान रहने की आवशकता है क्योंकि कोई दुरगटना होने की संभावना बन रही है इसके साथ ही दोस्तों आप सबी को बता दे कि नए खबर मिल सकती है घर के सदस्यों में भी तापसी तालमेल बना रहेगा जिन्से दोस्तों इस समय आपसी संबन भी मदूर हैने वाले हैं इस समय दोस्तों आपको बता दे अपनों के लिए समय जरूर निकाले ये आपके लिए बैतर रहेगा इसके साथी दोस्तों आपके बात कर लें आपके स्वास के बारे में किस समय फालतू जो है जानवरों के साथ में छीड़ छाड़ नहीं करनी है उनके दुआरा आपको कोई स्वाथ सम्द्धी नुकसान भी इस समय हो सकता है इसके साथ ही दोस्तों इस समय आपके स्वास के लिए जो समय होगा गैस या फिर कब्जी की शिकायत रह सकती है अपना खान पान और दिन्चर्या को फ्यवस्त रखना आपके स्वास के लिए बहतर रहेगा तो दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ जर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़र तबाईएगा ताकि आने वाली नौलेज वीडियो आपको सबसे पहले मिले अंति तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ओम नमस्यवाएद दोस्तों